तो आप खूद करोगे यहाँ पर आप सभी देखते हैं तो फैला पॉइंट से आगा है तो आप सभी जाते हैं कि सुभर होते ही वो बोक करने के लिए चले जाते हैं तो तो टेक टी तीसरो के आएगा तो टेक टी तीसरो के आएगा तो आप जाते हैं तो आप जाते हैं कि वो कहा जाएंगे ओफिस में जाएंगे वो ओफिस में जाते हैं तेर नबर फूर नमर के आएगा लंच लेते हैं देखो तो पर का टाइमिंग होते ही वो तो टेक लंच नबर फाइव में के आएगा गर पे आते हैं अबर फूर प्स ये वो गाएगा चाएंगे वो तो टेक रेस्ट अधन तो यह है एटिविटीज फिर यह आपर क्या करना हैं तो यहां पर खुशंग नाई नबर फूर्ट नबर में और टीव पर दो एक्टिविटिस दे दी गई है, पुब्लिक टैप्स है, पुब्लिक टैप्स में कौन से चीस जदा टाइमिंग लेती है, कौन से चीस कम टाइमिंग में त्विलफ हो जाती है, तो आप देखो, यहाँ पर शोट टब दिया गया है, छोड़ा सम्मक दिया है, तो उसे कितना लगेगा, शोटर टैमिंग या लोगर टैमिंग, तो शोटर टैमिंग, तो शोटर टैमिंग के लिए क्या करना है, क्रोस्मा, और लोगर टैमिंग के लिए क्या करना है, आपको राइट मार्क करना है, ओके, देखो यहाँ पर, फुट राइट मार्क फूर अक्टिव कि यह शुडस की जो थे दिदो इत्ने तमिंगे हो जाती है कि ऑइ मिन लॉंक टाइम किसमें लगता है तो तरनसा बंसे टैंड कॉं안 में कितना तरिंग लगता है aurwhat तो यहां पर यह वाला क्य और यह वाला इंड से बनार वह पार पूर्प मिन फ़ हमें आपको स्क्टेश और यह कर सकते हैं तो आपका यह को यहां पर बोर्णिंग में लोंगर टाइमिंग में लोंगर शौन के अथे चैप्वीशं। करने की HW में longer timing and shorter timing में. Let's do homework, वो बाला भी आपको घर से करना है HW में. Mass activities done in the morning and in the evening or at night in an appropriate way. ये सभी, I mean morning में कौन से activities की जाती है और evening में कौन से activities की जाती है, वो आपका HW, घर से करोगी आप. Mass activities perform in longer time and mass activities perform in shorter time. तो देखो यहाँ पर ये लड़का घर भी जा रहा है तो उसे longer timing होगा ये shorter timing होता है, आप खुद देख सकते हो ना, तो यहाँ पर ये खुद करना है आपको, यहाँ पर देखो ये चल कर जाता है, तो longer timing है और ये bicycle लेकर जाता है, तो उसे shorter timing हो जाएगा, तो longer activities में right mark and shorter activities में time mark करना है, फिर happy birthday to you, happy birthday की activities है देखो यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो, happy birthday to you, happy birthday to you में long timing किसमें लगेगा, ये decorate करने में लगेगा, या बोलने में, तो वो आप खुद सोच सकते हो करोगी, फिर यहाँ पर देखो, milling करता है, ये बच्छा, ये drink करता है और ये मिल लेता ह तो किस activities में longer और किस activities में shorter timing होगा, वो सोच कर आपको करना है, घर से, फिर देखो, कोई भी person है, वो airplane के जरीए जाता है, तो कौन सा, उसे shorter timing होगा या longer timing, और यहाँ पर बस इसके जरीए वो सफ़र करता है, तो longer timing होगा या shorter timing, वो खोड़ करोगी आप, यहाँ पर bicycle और scooter, क किसमें longer or shorter timing होगा, वो आप सोच कर सकते हो, ओके, फिर लट टू, homework इसमें आपको क्यान है, तो match activities, journey in the morning, आपको morning timing में कौन सा अक्टिविटिस करते है, उसे match the first करना है, और इन evening और night, evening में कौन सा अक्टिविटिस करते है, तो morning activities को morning के साथ, evening activities को evening के साथ, और night activities को night के आपको connect करना है, I mean match the first करना है, तो यह आप खोद करोगे, घर से, as should we lay, यहाँ पर देखो, question number two, observe the picture and put a right mark for the activities that takes long time and takes short time for the activities that takes short time in the given, देखो, यहाँ पर error plan or time, इन दोने में किसका longer time होगा और किसका shorter timing होगा, वो सोच कर आपको करना है, वो आप सोच सकते हैं ना, तो वो खुद करना है, फिर आगे देखो, observe the pictures and write the correct order of the activities in square, correct order देना है, यह पूरी activities दे दी गई, उसमें पहले activities कोन से आगी, first, second, third, fourth, कौन से activities आप कैसे arrangement करोगे, यह सारा घर से आची रखने में, यह सारा घर से आची रखने में, यहा